नमस्कार जैसा की आप जानते ही के आज तो ये गयरस को बहुत प्रभलम हो गई यह बेख माद्यम से वीमारी से हम निजयात पह सकते हैं और प् approved के थ्रुउ अपने आनर्जी को वापिस हम हम रिजनरेट कर सकते हैं तो आज की कक्षा में हम आपको बताने जाएंगे कि ऐसे कौन से पर्टिकुलर किभल 5-6 आसन से जिनको करने मात्र से यदि रेगुलर उन आसनों को करें हम तो हम बहुत अच्छे से इस इरेगुलर पीरिड्स की बिमारी से हम अपने आपको आता लेनी चाहिए और नियमें तरीके से सुचारू रूप से रीति नीति को समझते वे हमें योगासन करने चाहिए और योगासन करते समय जब भी हम योगासन करें थोड़ी देर के लिए उनको हम थोड़ी देर के लिए आसन को हम धारन करें ताकि उसका असर हमारी बॉड को हम रेगुलर बना सकते हैं कुछ पर्टिकुलर योगास्तों के माध्यम से तो आज की कफ्षा कि आप सभी तयाल हो जाएं अपने योगा मैट के साथ में और यह हमारी गारंटी है कि आप इसका अभ्यास करेंगे तो 100% यूवल गार्द रिजल्ट आपको रिजल्ट मिले ग अभ्यास को रेगुलर बना सकते हैं जो 28 डेस का साइकल होता है उसी साइकल के अनुसार हमारा पीरेट आते हैं तो एक स्वस्त शरीर हमारे पास आता है स्वस्त माइंड आता है चली इसी दिशा में हम आगे बढ़ते हैं और आप आपको लेज चलते हैं कि किस तरह से कौन- और उस आसन का रिपिटिशन आपको कितनी बार करना है चली आए आज की कख्षा में आगे बढ़ते हैं और एक सोस्ती जीवन की तरफ हम आगे बढ़ते हैं योग के मारे तो यहां से हम अपने दौनों पैड सीधे रखके दौनों हाथ अपने थाइस के पास में सीधी हिस् और नीचे के तरफ रखते वे उसकी एडी को हम अपने पेलीनियम पे टच करेंगे इस तरह से हमें टच करना है स्वांस भरते वे दौनों हाथ उपपर उठाएंगे अप दौनों हाथ के हैं आपस में मिला लेंगे और कमर को मैरूदंड को और सीधा करेंगे हलका सा हां अपने पेल की तरफ बहुत धीमी गती से आगे बढ़ेंगे जितना हम कर सकते हैं वो करने का परियास करेंगे जानों श्रीयासन करने से हमारी कमर खुलेगी कमर के आसपास की मसल्स और फ्लेक्सिवल होगी और पेट पे दबाव बढ़ेगा साथ में हमारे लैग मसल्स खु इसको थोड़ी देर के लिए पांच स्वांस के लिए हमें रोकना है दीरी दीरी स्वांस लेना है दीरी दीरी स्वांस छोड़ते समय अपनी अपर बाड़ी को और नीची की तरफ जाते वे हमें फील करना है देखना है कोशिश करें कि गुटना हमारा सीधा रहे और यहां से उपपर आते समय पहले गर्दन उपपर और फिर स्वास भरते वे दोनों हाथ उपपर की तब लाते वे मेरु दन को फिर से एकदम सीधा इरेक्ट करते वे दोनों हाथ घुमा के नीचे लियाएंगे हर एक आसन को हम दोनों तरब से दोर आएंगे फिर से दोनों पेर के नीचे नहीं रखना है, पेलीनियम पे एडी आपके टाचों नीचे है, फिर से पूरी एकागरिता के साथ में स्वास भरते वे, दीरे दीरे दौनों हाथों पर उठाएंगे आप, और कमर को उपर गितर खेंचेंगे, तानेंगे, और सीधा करेंगे, इरेक्ट करेंग तो कमर जितनी हमारी सीधी रहेगे, उतना पूरा हमारी मास्पेशों को, लोर अब्रव मस्स को, पूरा स्पेश मिलेगा, साथ में कमर सीधी होने से, स्ट्रेस लेवल हमारा निकलेगा, और मेरुदन जितना स्वस्थ रहेगा, सीधा रहेगा, स्ट्रेस निकलने से, जो मू पूरा लोर बैक से हमें स्ट्रेस्ट करते हुए धीरे धीरे अपनी सुविधा के अनुसार जिस तरह से आपका बॉड़ी है अपने बॉड़ी के हिसाब से धीरे धीरे हम प्रयास करते जाए अभ्यास करते जाए तो इस आसन को पूर्ण द्याक करने में और अच्छे तरीके स करने में हम समर्थ हो जाएंगे फाइनल पोजिशन के अंदर हम कोशिश करेंगे कि हमारा ललाड जो है वह हमारे घुटने के टाच हो यहां पर बिल्कुश शांत बन से रुखते वे धीरे-धीरे स्वांस लेंगे धीरे-धीरे स्वांस छोड़ते वे और बाडी को आपर हाथ नीच चलाएंगे और दौनों पैरों को सीधा कर देंगे तो यह था हमारा जानु श्रीयासन जो हमने अभी किया अब यहां से हम आगे बढ़ते हैं पश्यमोतानासन के तरफ तो दौनों हाथों को स्वांस भरते वे उपर उठाईए अब लेके चाहिए स्वांस भरते उपर लोर्वेक से अपने कमर को थोड़ा और सीधा करें स्ट्रेच करें और स्ट्रेच करें धीरे धीरे स्वांस चौड़ते बहें लोर्वेक से पश्यम का मतलब करते हैं अपनी मेरूदंट को हम नीचे लेके आएंगे अपर बॉड़ी को पूरा ध्यानबड़ी सरलता से सुदंता से हमें करना है कोशिश करनी है कि हमारी एडिया पकड़ में आ जाए नहीं आती है तो दीरे-दीरे हम स्विंग दे सकते हैं पूरा स्ट्रेश करनी के बाद में हमारी गर्दन को हम अंदर के तरफ टर्ण करेंगे और कोशिश करेंगे कि घुटनों पे हमारा खिचाव आएगा और साथ में कमर कि हमारे फ्लेक्जिबिलिटी बढ़ेगी और दबाव खिचाव से ही कि हमें लोर अब्लों मसल्स में ब्लड सकुलेशन अच्छा होगा और वह हमारी मदद करेगा इरेगुलर पीरिट्स को रेगुलर बिराने में थोड़ा और आगे बढ से अपने बड़ी के हिसाब से पश्चिमवतानासन में हम रुकेंगे और स्वांस भड़ते वे दोनों हाथों को अपर ले आएंगे मेलुदन को सिधा करेंगे और स्वांस छोड़ते वे दोनों हाथ घुमां के हां नीचे लेकर आ जाएंगे तो हमने किया दौनों तरब से से बैठना है सै मेरूद्र विलनको सीधा और वज्राशन इसको कहा जाता है बैठने से शक्रतही अ कि हमारी कमर जो है मेरूद जो है वो सीधा हो जाता है और साथ में बहुत अच्छा अस्पेश है हमारी इस्टarmak के एरिया को हमारी इंप्रूव होता है साथ में ब्लॉट सेपूलिशन अच्छा होता है हिप जॉइन के मसल्स पे पैलबे सेरिया पे लेग मसल्स पे साथ में रेगुले पीरेट्स में यह अमारी बहुत साहिता करता है यहां से इसी आसन को हम दूसरी तरफ से करके दिखाएंगे कमर आपका जुकावा ने एकदम सीधा वच्च्छ की भाते हैं कि बिल्कूर सीधी कमर आपके और शांत मन रहके इस आसन में बैठने मात्र से कि हमारी बिमारी को हम क्यों कर पाएंगे यहां से इर्एगुले पीरेट्स कि लिए बहुत ते साधरन साशन है उस आसन का नाम है शशांक आशन चाईपोस की दौनों की विश्की चोड़एँ थोड़ी से बढ़ाएं गुट्णों की विश्की बहुत बढ़ाया है यहां स से दौनों हाथ उपर उठाएं स्वास बढ़ते वे मैं रुदन को सीधा करें और धीरे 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 स्वास छोड़ते वे दौनों गुटनों के बीच में अपनी अपर बॉड़ी को नीच लिए आए कि दौना हाथ सीधी रखें सामने और बिबकूर रिलाक्स हो जाएं लोर बैक के हिस्से को ढीला छोड़ें शांत इसे स्वांस पर स्वांस की किरिया पर ध्यान लगाएं और इस आसन को कि थोड़ी देर के लिए हम रोकेंगे और रोकते समय ऐसा भाव भरेंगे कि इस रेलक्सेशन का और जो अभी शरीर के अंदर बहुत हम कंफर्टेबल फील कर रहे हैं उसका पूरा असर हमारे इर्रेगुलर पीरिट्स को रेगुलर करने में यह साधरन सा आसन बहुत मदद कर रहा है इस आसन को करने मात्र से सारा स्ट्रेस हमारा रिलीज होता है पैल्विस एरिया से लोर बैक एरिया से टाइट हिप जोइंड मसल से साथ में अपने आपके अंदर हम बहुत शांती और आनंद का नुभव करते हैं तो दुमागी तौर पे भी हम अपने आपको एदाउम रिलक्स फील करते हैं और जैसा कि हम जानते हैं इर्रेगुलर पीरिड्स का सबसे प्रमुख कारण है इस्ट्रेस तो इस्ट्रेस रिलीज करने का यह बहुत अच्छा आसन है और धीरे धीरे विलकुँ शांत बन से स्वास भरते वे फिर से हम गर्दन उपर उठाएंगे पहले और फिर स्वास भ आते हम आराम के स्थिते में दोनों गुटने मिलाके बैठ जाएंगे यहीं से हम जाएंगे भजराशन की तरफ तो इसके लिए पहले आप तितली आसन में बैठें बटर फ्राइव पोजिशन जिसको कहा जाता है उस आसन को हम लेंगे यहां पे दोनों पैर की एडिया दोन है जैसे हम मैरुधन सीथा करने का और भ्याज करेंगे परियाज करेंगे लोर फें तो हम ऐसा शरीर के अंदर महसुस करेंगे कि हमारी थाए मसेश पे इनर थाई मस्स पे और पेल्वीज एरिया पे थोड़ा खिचाव मैसुस करेंगे तो वह खिचाव और दबाओ से ब्लड साकुलेशन अच्छा होगा और वह हमारे इरगुलर पीडिर्स को करने में मदद करें अब यहाँ से भदरासन के लिए हम बटरफ्लाइन करेंगे तितलीय situation करेंगे अब 20-40 वार लगातार आप नियाल संगत से होगा कि लगातार आपके पर्याइशन के ऊंदर लोग्रेम्ण मसल्स और All जोंडर के अंदर लैक के अंदर अच्छा होगा और दीरे दीरे कोशिश करेंगे घुटने पूरे उपर आए और गुटने पूरे नीचे जाए और थोड़ा सा मुपतले कमर को ऊपर खेंचेंगे और दीरे दीशे स्वांस होड़ते वे हम गरधन को सामने की तरफ रखते हुए नीचे आएंगे और पॉहनियां बहर के तर निकाले और दीरे-दीरे कौहनियों को जमी के तरफ आने देंगे पूरा नीचे जाने के बाद में गर्दन को अंदर की तरफ हम टन करेंगे जितना हमसे होता है इस आसन को नीचे जाने के बाद में शांत मन से हमें रोकना है और इस आसन को करते समय स्वांस पर स्वांस की क्रिया को एकदम सामाने चलने देना है इस आसन को हमें फील करना है अनुभव करना है साथ में ये भी अनुभव करना है और महसूस करना है कि इस आसन को करने मात्र से मेरी बॉडी अपने आप पे एक पॉजिटिव इफेक्ट अपने अंदर लाती भी और मेरे पेल्वी सेधिया और संपूर मेरे कमर का वायाम होता हुआ और इसका बहुत अच्छा असर मेरे इर्रेगुलर पीरिट्स को रेगुलर करने में मदद करता हुआ साथ में मेरे शरीर से मेरे माइंड से इस्ट्रेस वहार आता हुआ मनी मन अंदर ये अंदर हमें शरीर पे माइंड पे ब्रैथ पे स्वास पर स्वास की क्रिया पे इसका बहुत सरल असर और आनन्दमें असर हमें अनुभव करना है आसन को जब हम रोकेंगे तो इस आसन का प्रभाव जो है हमारे पीर्यर्स को रेगुलर करने में मदद करेंगा और धीरे-धीरे स्वास भरते वे पहले गर्दन उपर रखेंगे, और धीरे-धीरे आराम से हम स्वास भरते वे मेरुदन को सीधा रखते वे उपर आ जाएंगे, हर एक आसन को कम से कम हम तीन-तीन बार हम दोहराएंगे, एक बाफेट से इसी आसन को करेंगे, स्वास भरते व के बाद में गड region को अंदर की तब करें कुशिश करें के आप कल आलाग जो हैं आपके पैर के पंजो पे टच आ यह यह पार पे पंजो में स στη टो हो जाता है तो आप जमीन पेट करें और यह पेर के पंजो पेट अहीं होता है ठी दे देव्तिता को और नीचे जामस भी सर्फरणी के बाद की स्व只 से वापिस उपर की तब मेरुदन को लेके आएंगे और वापिस से दौनों पैरों को सीधा कर देंगे सामने और दंडासन के स्थिति में बैठ चाएंगे रिलाक्स होके हम बैठेंगे